अगर ये रेसेपी आपको पसंद आएं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकोन दबाएं ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे असलाओं अलेकुम एंड हैलो फ्रेंड्स आप सब का खेर मंगदम है आज हम बना रहे हैं बाजरे की रोटी आज हम अलग-अलग तरीके से बेलना सीखेंगे और ये रोटी सब्दियों में खाना बहुती मुफीद है बहुती ज़ादा ये हेल्दी होती है तो चलिए हम बनाते हैं बाजरे की रोटी इस रोटी को बनाने के लिए हम बिल्कुल फ्रेश बाजरी का आटा लेंगे बाजरी का आटा ज्यादा पुराना ना ले अगर बाजरी का आटा पुराना होगा तो रोटी जो है कड़वी हो जाएगी तो बिल्कुल आप फ्रेश बाजरी का आटा ले मैंने यहाँ पर दो कप बाजरी का आटा लिया है यह रोटी का आटा जादा नहीं कुंदा जाता चितनी जरूरत होगी उतना ही गुंदा है हम तो यह दिखिए मैं इसमें डारे हूँ एक छोड़ा चंचा नमक नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया और इसे हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर गुंदा लेंगे जादा पानी एक साथ नहीं डालेंगे नहीं तो यह बहुत जादा सौफ्ट या नर्म हो जाएगा जितनी जरूरत होगी पानी की उतना ही पानी मिलाएंगे और इसका आटा बिलकुल अच्छे से हैं हम प्रॉपर तरीके से गुंदेंगे अगर आप चाहें तो हलका गरम पानी पर इस्तेमाल कर सकते हो लेकिन यहाँ पर मैं नॉर्मल पानी इस्तेमाल कर रही हूँ यह रोटिया खाने में बहुत टेस्टी लगती है इसे आप सबजी तरकारी से या नॉन विट से भी खा सकते हैं तो यह देखिए यह मेरा आटा जो है तकरीबन गुंदने आया है यह देखिए आटा मेरा पूरा अच्छे से मल चुका है अब इसे हम चार से पांच मिनिट के लिए बिल्कुल अच्छे से इसे मल लेंगे बिल्कुल भी आप यह न समझे कि इसे मलना नहीं है तो यह इस तरह हम इसे जब गुनेंगे तो रोटी जो हमारी बड़ी ही सौफ्ट बनेगी और उसके किनारे भटेंगे नहीं अब अगर आप इसे कम गुन दोगे तो इसके किनारे रोटियों के भट जाएंगे हतेली की मदद से इसे हम इस तरह से मसल दे जाएंगे तक यह बिल्कुल सौफ्ट हो जाए तकरीबन हमें इसे तीन से चार मिनिट इसी तरह गुनना है यह देखिए इस स्टेप को आप बिल्कुल भी इसकिप ना करें इसे बिल्कुल अच्छे से गुन ले यह देखिए आटा बिल्कुल हमारा चिकना हो गया है यानि रोटियों हमारी किनारे से नहीं फटेगी बिल्कुल अच्छी है यह अच्छे तरीके से आटा हमारा गुंच चुका है अब देखिए अब इसकी हम जटपट रोटिया बनाएंगे तो यह देखिए मैंने एक पेड़ा इसका तोड़ लिया जैसे हम गिहों की रोटी बनाते भुलके उससे थोड़ा से बड़ा हम इसका पेड़ा लेंगे और बिल्कुल इससे तरह से इसकी लोई तयार कर लेंगे यह देखिए इसकी लोई तयार हो गई अब इसे खुशक आटे में यह बाजरी कहीं आटा है खुशके मैं इसमें लगा रही हूं अच्छे से बिल्कुल इसे कोट कर लेंगे और यह रहा अब इस इसे हम हलके से, बिल्कुल हलके हाथ से, इसे बेलन से हम बेल लेंगे, पहले हम इसे बेलन से बेल लेंगे, बाद में आपको मैं हाथ से बेलना बताऊंगी, तो यह देखिए, आपने देखा, बिल्कुल आसानी सी रोटी हमारी चकले पर घूमी भी, और बिल्कुल अच्छे स परखुजाए नहां भ wedge है किनारे पते नहीं है अब इस नुचित को इस था पर लए चख्ठाज को पलट देंगे कि रोटी नहीं टूटे नहीं और इस ही है तो आट दूसरी तरीके से आपको मैं रोटी बेलना बता रही हूं यह देखिए इस तरह से पहले उंगलियों से इसे थोड़ा सा बने बढ़ा कर लिया साथ में खुशकाटा लगाते जाएंगी और यह देखिए बस इस तरह से गुल-गुल घुमाते जाएंगी अगर जरूरत होगी तो खुशकाटा इसे जरूर लगाएं यह देखिए इस तरह खुशकाटा लगाने से रोटी बढ़ी आसानी से फैल जाती है पर जादा भी ना लगाएं इस तरह बस इसे थपकते जाएं यह रोटी देखिए बढ़ी आसानी से जो है बढ़ जाती है पाजरी की रोटिया ज इस थरह हाथ रखेंगे और इसे पलट देगे, येदिके, हाथ में आ गई, अब मैंम नीच WHYइने जो तब घरम कर रखा है इसके ओपर हम इसे सेखेंगे तो ये इधे की इसे भर हम आसानी से सफ़ाई से रोटी तब पर इसके ओपर हम गीला हाथ लगाएंगे थोड़े से पानी के चीटे ये देखे इस तरह कीला हाथ लगाने से रोटी काफी सॉफ्ट बनती है और फ्लेम को मैंने बिल्कुल मीडियम रखा है साधा हाइ फ्लेम नहीं रखेंगे नहीं तो ये रोटी फोरण जल जाएगी और जब तक ये पानी खुश्क नहीं होता हम थोड़ा इंतजार करेंगे ये देखिए पानी खुश्क होना शुरू हो गया जब पानी बिल्कुल खुश्क हो जाएगा तब हम इस रोटी को पलटेंगे ये देखिए पानी खुश्क हो गया इस रोटी को मैंने पलट दिया ये कितने बहे अच्छे स्के उपर ब्राउन से स्पॉट्स आ गए हैं अब इसे हम तक्रीबन एक से और विनेट इसी तरह पीछे की साइट से थोड़ा थोड़ा सा घुमाके से हम सेक लेंगे यह देखिए फ्लीम को मैंने मीडियम रखा है अब इसे मैं पलट रही हूँ यहाँ पर भी स्पॉट आ गए है अब इसे बिल्कुल हाथ नहीं लगाएंगे कुछ सेकेंड के लिए इसे पलटेंगे भी नहीं पिल्कुल इसी तरह रखेंगे कुछ की दिर में यह रोटी हमारी फूलना शुरू हो जाएगी यह देखिए रोटी जो खुद बखुद फूलना शुरू हो गई आपने देखा बेकों आसानी सी रोटी हमारी फूल गई अब इसकी थोड़े से खिनार हों सेक लीगेаты तो देखा आपने ये रोटी बिलना और सेखना कितना आसान है हाला कि हम हमेशा सोचते हैं कि रोटी बाजरी की बनाना बहुत ही मुश्किल है लेकिन ये बहुत ही आसानी से बन जाती है एक रोटी में आपको और सेख के बता रही हो ये देखिए इस तरह आपने रोटी डाली इसके ओपर हम डालेंगे पानी के कुछी दे और पानी के खुश्क उन्हें का इंदजार करेंगे जब पानी खुश्क हो जाएगा तब इस रोटी को पलतेंगे यह देखिए पानी जो है खुश्क हो चुका है अब इसे हम पलट देंगे अब दीखिए मैंने फ्लेम को मीडियम ही रखा है कुछ सेकेंड बाद मैंने हलकासा बास इसे घुमा दिया तकरीवन एक से दियर मिनेट के बाद मैंने इसे पलट दी अब इसे हम बिलकुल टच नहीं करेंगे बिलकुल इसी तरह रखेंगे मीडियम फ्लेम पर और यह रोटी हमारी कुछी देर में फूल जाएगी यह देखिए रोटी ने फूलना शुरू कर दिया है बिलकुल अच्छे से हमारी रोटी पूल चुकी है यह देखिए तो आप इसे इस तरह तवे पर बिलकुल आसानी से सिख सकते हो वहादी आसानी से यह सिख जाती है बाजरी की रोटी थोड़ी सी गेहूं की रोटी से हल्की सी मोटी होती है इसे मैंने यह लीजे निकाल लिया तो यह लीजे तैयार है हमारी गर्मा गर्म बाजरी की रोटी आप इसके उपर थोड़ा सा देसी घी लगा दे तो फिर ला जवाब हो जाएगी और इस गर्म गरम रोटी को आप जो है वेज़िटेबल से तरकारी सबसी तरकारी से या अचार से या फिर आप नॉन बिट से भी इसे सौफ कर सकते हो यह दीकिए मैं आपको थोड़ी सी तोड़ी की बताती हूं काफि Hat से दीक納ता कि कीई नुटब्सूराइध भी इस रोटी को जरूर बनाएए ऑलगा इस Luck इन्जवाइए किहारे खुछ करिए कि खासलêter अपनी अपनों को खिला है अगर यह रिसेपि आपको पसंदक आई हो तो हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अपने फामिली मेंबर के साथ शेयर करें लाइक करें और साथ में हमें अपनी दुआओं में जरूर याद रखें फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ अल्ला हाफिस अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना बुलिए फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ थैंक यूँ